मकर संक्रांति पर सूर्य पूजा विधि ज्योतिष शास्त्र में सूर्य के एक राशि से दूसरे राशि में गोचर करने को संक्रांति के नाम से जाना जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार पूरे साल में बारह संक्रांति होती हैं। हर राशि में सूर्य के प्रवेश करने पर उस राशि का संक्रांति पर्व मनाया जाता है। संक्रांति पर सूर्य देव की पूजा का विधान है। इस माह पंद्रह।
जनवरी सोमवार को सूर्यदेव धनु राशि से मकर राशि में गोचर कर रहे हैं और इस दिन को मकर संक्रांति के नाम से मनाया जाएगा। इस दिन को सूर्य के उत्तरायण का दिन भी माना जाता है और सभी बारह संक्रांतियों में से मकर संक्रांति को सबसे महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। मकर संक्रांति के पावन पर्व पर दान करें खिचद्धी, सूर्यदेव होंगे प्रसन्न।
इस दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त हो जाएं और पास के किसी जलाशय या नदी में स्नान करें। अगर ऐसा संभव न हो तो आप घर पर ही पानी में तिल और गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। शास्त्रों में इस दिन पानी में तिल मिलाकर स्नान करने को बहुत महत्वपूर्ण बताया गया है। स्नान करते समय मन ही मन भगवान सूर्य का स्मरण करें। स्नान के बाद साफ वस्त्र पहनें। यदि आप इस दिन व्रत रखना चाहते हैं तो सूर्यदेव को नमन करके व्रत का संकल्प लें और तांबे के कलश में तिल, जल, रोली और फूल मिलाकर सूर्य भगवान को अर्घ्य दें। अर्घ्य देते समय ए यू एम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करते रहे। इसके बाद पूजा स्थल को साफ करके यहां नियमित रूप से की जाने वाली पूजा करें और सभी देवों को धूप, दीप, पुष्प, अक्षत, भोग समेत संपूर्ण पूजा सामग्री अर्पित करें। अब सर्व देवों को नमन करके अपने घर परिवार के लिए सुख, समृद्धि और शांति की कामना करें। इसके बाद आप अपनी क्षमता के अनुसार तिल गुड्डाच के लड्डू, अन्न, धान और गेहूं और वस्त्र का दान करके अपने व्रत को पूरा करें। चूंकि शास्त्रों में हर संक्रांति की तिथि एवं समय को बहुत महत्व दिया गया है और इस दिन पितृतर्पण, दान, धर्म और स्नानादि करने से पुण्य फल की प्राप्ति होती है, इसीलिए यह कुछ पुण्य कार्य इस दिन अवश्य करें। साथ ही आप श्री मंदिर की चढ़ावा सेवा का लाभ भी उठाएं और जयपुर में गलताजी में स्थित सूर्य मंदिर में फूल, मौली, अन्न तथा लड्डुओं का भोग चढ़ाकर संक्रांति के इस पावन पर्व पर सूर्य भगवान का आशीर्वाद अवश्य प्राप्त करें।